सुप्रभार कख्षन होवी पाड 13 छेटे दूख से हम पढ़ेंगे आज ग्राम स्ट्री में आगे की काव्य पाड कभीता और कख्षन अंसर अब देखेंगे हम काव्य पाड में किया है कभीता का सर्वेश अब रजत सौन मंदरियों से लग गए आमरतरू की डाली ठर रहे धाग की पलके दर हो उठी कोकिला मतवाली महके कठाल मुकुलित जामन जंगे में जर्वेजी जूली पूले आडू मेबुदाड आलू वो भी पैजनूली संदा को पहले की तरह ही रहेगा जैसे पूल में बताया था कि इस कभीता को सुमित्रा नंदर पर्जिजी ने रिखा है और ये ग्राम श्री पार्ट से ली गई कावे थी पंक्सियां पर प्रसंद में ये बताया है कि कभी ने बसंद लिटू का वर्ण किया प्रसंद क्या रहेगा? कभी ने बसंद लिटू का वर्णन किया है मन मोहग के उस समय पे लों में लग जैने थोड़े फूबल पल प्रसंद लिटू का वर्णन किया रहेगा तो भावाद है प्रस्तुत पंक्तियां का विट्रण असुमिल पर्णन कि दिगार लेगा मैंने बताया रचेत कभी तब्रांस के सिरी ने ही है इन पंक्तियों के मादर से कभी बसंद लिटू का मन होग प्रणन कर रहे हैं आप बता रहे हैं यहां से के सवर्ण और रजड अर्था सुनहरी और चानहरी रंग के मंजरियों से आम के पेड़ की जो दालियां है बुल्द हुगा आपि देखा होगा आम के पेड़ में मंजरियां वोती ही बौर आए बौरी बौर आयए क्या बोलते हो उसको है ना बॉरें फिर पजड की कारण पीपल और दूसरे पेड़ों के पत्ते जड़ रहे हैं यानि वसंत के मौसम में उसके बाद आता है वसंत मौसम में पजड़ फिर पोयल मतवाली हो चुकी है और मजदधनी का सब को रस्पांस करा रहे हैं कजल की महट सेवर होने लगी है और जामन भी पेड़ों पर लग गई है वनों में जर्वेडी का अत्तित्व आ गया है घरे भरे चेतों में अनेक पर सब्दियां वूगाई हैं आलू नीबू आलू दाड़े मूली बोभी वैधन आदी जैसे अभी इस मौसम में चल रहा है आ संतरी तुमें क्या-क्या ओ रहा है फिर है पीले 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 नीट के अम्रूदों में अब लाल लाल चित्तियां पड़ी पग गए सुनेली मदुरू बेर अवली से तरुकी डाली जड़ी लेले पालर मेहमे धनिया लौकीयों उतलें पली पहली मख्मरी टमाटर हुए ला संतरी पूर बताएगा और पे हम पड़ें ये ब्याक्या कि सुनित्रा नंदेन जाए पंत द्वार लिए उन पंतियों को ब्राउंची से योई संदर्व में है और इसमें अम्रूद पके और मीथे फलों का बढ़न किया गया है कि सुन्दा दरस दिख रहा है उनको संकेत कर कि मीथे फल अब तीले हो गए है और उन पर लाल चिक्तिया निशान पड़ गए जैसे अभी मीथी खूब भी वगेरा जिसको हम रूद बोलते हैं बेर वगेरा सभी आंदर आउला भी आ गया है कि आगा सब चोटे चोटे फल से डाल जूल रही है अभी आपने देखा होग चोटे चोटे में पौद रही है जिस भी लग गई है इससे मिर्च का भड़ा लग गया ऐसा दिखरा मानो पूरी गत्री में पढ़ियां लह रहा के पसल पल्पूल रहे है पेर है ये बालू के सापों से अंके ये बताये जैसे चित्र में कि गंगा की सात रंग बता ही ये सात रंग ये सात रंग जिकरहने के जिसे पड्यारा फीला लाल सपे नीला आसमान सब घिक्राइश में इस गंगा की सत रंगी रेती सुंदर लगती सरपच्छाई तटपा तर्पू जोंपी के थी अंगली की कंगी से बबले कलंगी समारते हैं कोई तेटे जल में सुर प्राक्रति संदर का चित्रन किया गया है क्या है कि प्राक्रति संदर में क्या चित्रन करा है गंगा किनारे जो भी में रंगों में सर्तेज रेट का बंटार है उस रेट के तेड़े मेरे प्रस को देखा ऐसा लगता है मानो बालू रूपी साम पड़ा हुआ है और गंगा के तट्पर जो मास की हजल बीची हुदिवा बहुत संदर लगे साथ में तर्भुजों की केटी करते हैं मानो बे कंगी कर रहे ही है जल में चक्रवाग पंख़ी टेयरते हुए है ज़र आ है मग, रौटी पंख़ी बीय्वार आराम से सोई हुए और विश्रां कर रहे हैं यह प्राक्रति संदर का वर्मन है उपम अरंकार जिग असभु अर्याली ह ही मातब शुक्से अलस निरूपन हिमान्त में इस थेग्दशान निश्चोबा से अख़ता जन्मन प्रस्थत पंक्तिया सुवित्र ननकपत के दार एकिली ग्राम से सली गई है वही राइगा प्रसंग में है प्रापतिक सौंदर और चिलसुदर चित्रम किया गया दर्ती पर होता है तो लोग आलशी से बनकर अशुख से सोय रहते हैं देर से उड़ते हैं सर्दी की रातों में उस पढ़ने की वजए सब कुछ दीखा पीखासा और खंडब समयसूस हो रहा है तारों को दिककर ऐसा अभार हो रहा है कि सपनों में दुनिया को रहा है और अकत्तर मन मोगर वाता बन में पूर रहा है और आकास याचान की तो रही जिला आकास और पंड़नाम गरत्म जैसा कृतीश हो रहा है शड़वरितू के अंधिम शड़व में गाउन के मैं मासून बाता वरननननन अनुपम शांती अन्वा हो रहे हैं शोभा एक द्रवाता है तो जिसे देखता एक एक हैतास करके गाउन के साले लोग प्रकुलित हो रहे हैं और उन गामन फिलखिला कर हस रहा अब है प्रेस्णों के उत्तर कि कभी ने गाउं को हर्ता जन्मन क्यों कहा कभी ने गाउं को हर्ता जन्मन इसलिए कहा कि उसकी सोगा अनुपा में चारोतर्ब हर्याली चाही वीज हो इसलिए दर्ती को आपरसा मी कर रहा थी और प्रारक्रीत प्राक्रशां गी चूता है कभी ही ता ओविए, मौसमन की स Advard कभी ही ता में बसंत उरिrage, का संदर गड़तृина तरसों की पूले पूले हरे लुख चाही हो जै गौप को मरकट जडबे से खुला, क्यों कहा गया है, मरकट पढ़ना नावार, रखन न को कहते है, जिसका रंग भरा होता है और बार जडबे से सब कुछ मार्ग, साफ करकर, बेशाफ साफ बिटता है, मरकट के कि घुलना, गाउं के हरी अली शी पी जग गया है, वाता वरान मर्कट एक फ्ले घिट्टे के समान गला भरा भुलाका लगा दाइए इसलिए जाओं को मर्कट को मर्कटした फिला कखा गया फिर है अधर और सनाई की खेद सब कभी को कैसे दिखाई दे रहे हैं अधर और सनाई के खेद कभी को सोने की किर्कडियों के समार दिखाई दे रहे हैं फिर है भाव इसकोस्त करिये बालू के सापों से यंकि गंगा की सतरंगी रे तो प्रस्तुत पंग्तियों गंगा नजी के तट की जमी वागी की सतरंगी कहा गया उसमें क्यूब की सूर्ग की के पढ़ रही तो वह सतरंगी रेड़ दिख रही है तेड़ी बेड़ी रेखाएं तो सूर्ग की के प्रवास चमख में लगती हैं और यासा लगते कि सांथ चलने जैसे समान क्रती हो रहा है हस्मुख हर्याली ही मातब सुख्से अलसाई ठे सो यह हर्याली का वातवान चाया हुआ है वड़ने इस पंक्ति में असूर्ग की प्रकादियत मगाती हस्मुख सब रती सूर्ग सर्दी में दूप में खिली-खिली है, दूप संती की दूप और ऐसा लग़ा जैसे दोनों अंसाये हूं कर सोए हूए जोए नित्ते पंग्तियों में कौन सा अलंकार है, जिनकों के हरे-हरे तन पर हिल हरे दुरुचे रगए रहा चल लगए हरे-हरे में इदर को रुपती अलंकारे में बार बार इसको तब्रकों लिया गया है इल हरे अलुप रास अलंकारे, तिनकों के तन पर मानवी करण अलंकार है क्योंकि वह तिनकों किसी का वर्णर है तो उसको तिनकों के तन पर बताए तो उसका क्या आईगा लंका? मानवी करण लंका इस कभीता में जिस गाउं का चित्रण हुआ है वाय भारत के किस भूभाग परिस्तित है? उत्तर है इस कभीता में उत्तरी भारत के भारत के गाउं का जित्रण हुआ है उत्तरी भारत भारत के केती प्रदान राजियों में प्रमु के हमारा भारत वशी प्रदान में से जहां केती बौर्द हो थी है अब है भाव और भासा की दिष्टी से आपको यह कैसी लगी कवीता और इसका वर्णन अपने शब्तों में कीजिए प्रस्तुत कवीता में भाव और भासा दोनों की दिष्टी से अत्यान सहर और आगर सकते प्रस्तुत कवीता में प्रक्रती का चितर नुनावना और सुन्दर दर्शाया गया है कवीता के प्रक्रती का मानभी करन किया गया है कवीता की भासा भी अत्यान सरल मदो तता प्रवाय बही है अलंग कारों का प्रयोग करके कविता के सोथारे में और भी वर्दी हुई है बच्चों आपको इस कविता का वर्णान तूरा लिखना है और सारे कुश्चन आंसर कापी में करने हैं परिक्षा पास में है